हेलो दोस्तों, आपको स्वागत है अपने इस YouTube channel ideal study classes में। तो देखिए, आज हम लोग पढ़ेंगे problem based on alphabet. ये रीजनिंग का आपका चैप्टर है, इसमें से आपको एक नंबर का एग्जाम में पूछता ही पूछता है। तो आप देख लीजिए, इसको हम क्लियर कर लीजिए। इस, इसका मात्र तीन वीडियो बनेगा। तो जो पहला वीडियो है, इसमें पहला टाइप से लेकर चार टाइप तक बताया गया है। तो ध्यान से इस टाइप को समझ जाइए, काफ़ी क्लियर हो जाएगा क्वेश्चन इससे। तो देखिए, इसमें पहले जो पॉइंट है, नोट पॉइंट आप याद कर लीजिए। देखिए, अगर आपको ए बी सी डी से लेकर जेड तक, अगर A B C D Z तक जानते हैं तो इसमें आपको पहले बाएं और दाएं समझना होगा। क्या? बाएं और दाएं समझना होगा। तो ए बी सी डी और एक्स वाई जेड के में किस तरफ बाएं होता है और किस तरफ दाएं होता है, आपको ये पता होना चाहिए। तो देखिए, अगर ए बी सी ए कौन, ए बी, देखिए याद रखना है आपको कि ए से लेकर जेड तक, यानी कि ए कौन स्थान पर है, एक बाएं तरफ है या दाएं तरफ, जेड बाएं तरफ है या दाएं तरफ, ये आपको याद होना चाहिए। तो देखिए, आपको याद रखने के लिए देखिए ए, ए से ये स्टार्ट हो गया, यानी कि ए बी सी डी से रहेगा तो ए बी सी डी बाएं तरफ है, क्या बाएं तरफ, यहाँ पर लिखा गया है बाएं तरफ, ठीक। और एक्स वाई जो भले कि जेड है, अगर जेड से आप चलते हैं, जेड से चलते हैं तो क्या इधर दाएं से चलते हैं, क्या इधर दाएं से चलिएगा, इधर क्या इधर बाएं से होता है, इधर दाएं होता है और इधर बाएं होता है, यही तो आपको याद रखना है। तो देखिए, इसमें जो चार गो नोट पॉइंट है, टाइप फोर, ये चार नोट पॉइंट में आपका चार टाइप क्लियर हो जाएगा। देखिए, अगर बाएं बाएं रहेगा, बाएं या बाएं रहेगा, बाएं बाएं रहेगा तो क्या होगा, घटेगा। क्या होगा, घटेगा। अगर बाएं या दाएं रहेगा और बाएं या दाएं रहेगा तो क्या होगा, जुटेगा, ठीक। दाएं दाएं रहेगा तो घटेगा, और फिर सत्ताईस में से घटाना है आपको। दाएं दाएं क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा कि दाएं दाएं रहेगा तो क्या कीजिएगा, घटाइएगा, और जो घटैला पर फिर सत्ताईस में से क्या कीजिएगा, घटा दीजिएगा। उसके बाद क्वेश्चन क्या करा है कि अगर दाएं या प्लस बाएं रहेगा और दाएं या बाएं रहेगा, अगर दाएं या बाएं रहता है तो क्या कीजिएगा, जुटेगा, फिर क्या होगा, सत्ताईस में से घटेगा। यही आपका क्वेश्चन है। तो आइए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला टाइप का पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आपको ध्यान से समझना है। देखिए, पहला टाइप में पहला जो क्वेश्चन बोल रहा है, यहाँ पर बता दिया गया है कि बाएं बाएं रहेगा तो क्या होगा, घटेगा। बाएं बाएं रहेगा तो क्या कीजिएगा, घटेगा। क्या होगा, घटेगा। तो देखिए, इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। बाएं बाएं रहेगा तो घटेगा, तो देखिए कैसे घटाना है। बाएं बाएं, देखिए बाएं और बाएं, तो बाएं से सातवां अक्षर यानी कि सातवां अक्षर हो गया, ठीक।
और क्या होगा, बाएं बाएं होता क्या होगा, घटेगा, ठीक। और पांचवा अक्षर यानी कि पांचवा अक्षर हो गया। क्या क्वेश्चन था, बाएं बाएं ना, तो बाएं बाएं क्या होगा, घटेगा। अगर सात में से पाँच जाएगा तो कितना बचेगा, दो। तो दूसरा दूसरा स्थान पर कौन सा अक्षर होगा, तो दूसरा स्थान पर कौन सा अक्षर होगा, बी। क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। चलिए आइए हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर देखते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला, अंग्रेजी वर्णमाला, अंग्रेजी वर्णमाला में अठारहवां, बाएं से अठारहवां अक्षर के बाएं से पांचवा अक्षर क्या होगा, तो बाएं से अठारहवां अक्षर यानी कि अठारह में से क्या कीजिएगा, बाएं बाएं है तो क्या होगा, घटेगा। तो बाएं से अठारहवां अक्षर है और बाएं से पांचवा अक्षर, तो अगर अठारह में से पाँच घटा दीजिएगा तो कितना बचेगा, तेरह। तेरहवां यानी कि तेरहवां स्थान पर कौन सा नंबर है, तेरहवां स्थान पर कौन सा अक्षर है, तो क्या बताइएगा आप, तो तेरहवां स्थान पर कौन सा अक्षर है, तो एम अक्षर है। कौन सा अक्षर है, एम अक्षर है, आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए तीसरा क्वेश्चन को समझिए आप लोग। तीसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ध्यान से समझिए। तीसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से उन्नीसवां अक्षर के बाएं से ग्यारहवां, यहाँ पर बाएं बाएं टाइप चल रहा है, टाइप वन में बाएं बाएं से चल रहा है, तो बाएं बाएं क्या होगा, घटेगा। तो उन्नीसवां में से उन्नीसवां, उन्नीसवां में से अगर आप उन्नीसवां में से क्या कीजिएगा, उन्नीसवां, उन्नीसवां यानी कि उन्नीसवां जो है, उन्नीसवां में से क्या घटेगा, ग्यारहवां क्या होगा, घट जाएगा। तो उन्नीस में से ग्यारह घटेगा तो कितना बचेगा, आठ। और आठवां स्थान पर कौन सा अक्षर होता है, तो आठवां स्थान पर कौन सा अक्षर होता है, एच होता है। कौन सा अक्षर होता है, एच होता है। आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। देखिए चौथा नंबर प्रश्न को समझिए, कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से तेईसवां अक्षर के बाएं से तेरहवां अक्षर क्या होगा, तो बाएं से तेईसवां अक्षर, तो बाएं से तेईसवां यानी कि तेईसवां अक्षर में से कौन सा अक्षर घटाना है, तेईसवां अक्षर क्या कर देना है, तो घटा देना है। अगर बाई तेईसवां से तेरहवां घटा देते हैं तो कितना बचेगा आपका, दसवां बचेगा। क्या बचेगा, दसवां बचेगा, दसवां। और दसवां स्थान पर कौन सा नंबर अक्षर होता है, तो दसवां स्थान पर कौन सा नंबर होता है बता सकते हैं, ई जो टी, यानी कि जे आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो दस नंबर पर जे है। आइए अगला प्रश्न को देखिए, अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, ध्यान से समझिए। पांचवा नंबर प्रश्न बोल रहा है ना, पांचवा नंबर प्रश्न को देखिए क्या बोल रहा है। पांचवा नंबर प्रश्न में बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से छब्बीसवां यानी कि बाएं से छब्बीसवां और बाएं से आठवां, यानी बाएं बाएं रहेगा तो घटेगा, तो छब्बीसवां में से अगर आप कितना घटाइएगा, आठवां घटा देते हैं तो कितना बचेगा, छब्बीस में से आठ घटेगा तो कितना बचेगा, अठारह बचेगा। कितना बचेगा, अठारह बचेगा। यानी कि अठारहवां स्थान पर कौन सा अक्षर होगा? तो अठारह स्थान पर आराम से बता सकते हैं कि आर अक्षर होगा। क्या होगा? आर क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा। देखिए छठा नंबर प्रश्न क्या बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से सत्रहवां अक्षर के बाएं से छठवां अक्षर क्या होगा? बाएं बाएं रहेगा तो क्या होगा? घटेगा, यानी कि सत्रह में से क्या घट जाएगा? छः। तो सत्रह में से छः घटेगा तो क्या आ जाएगा? तो सत्रह में से छः घटेगा तो ग्यारह आ जाएगा। तो ग्यारहवां अक्षर क्या होता है? तो ग्यारहवां अक्षर के होता है। क्या होता है? के होता है। आपका राइट आंसर हो जाएगा के। आइए अगला टाइप को देखिए, दूसरा टाइप देखिए, दूसरा टाइप को समझिए। दूसरा टाइप क्या बोल रहा है, ध्यान से आप समझिए। <clears throat> दूसरा टाइप बोल रहा है कि अगर बाएं बाएं दाएं रहता है, ठीक, बाएं और दाएं रहता है तो क्या करिएगा? जुटेगा। क्या होगा? जुटेगा। <clears throat> बाएं बाएं रहेगा तो क्या होगा? सॉरी, बाएं और दाएं रहेगा तो क्या होगा? जुटेगा। तो चलिए देखिए, बाएं और दाएं रहेगा तो जुटेगा, तो बाएं दाएं रहेगा तो जुटेगा। तो देखिए कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से पंद्रहवां अक्षर, बाएं से पंद्रहवां अक्षर और दाएं से सातवां अक्षर और दाएं से सातवां अक्षर। तो क्या बोले हैं कि अगर बाएं और दाएं रहेगा तो क्या होगा? जुटेगा। तो पंद्रह सात कितना होता है? बाईस, यानी कि बाईसवां अक्षर क्या होगा वही आपको बता रहा है। तो बाईसवां अक्षर क्या होता है? भी होता है। क्या होता है? भी। तो भी आपका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। आइए अगला प्रश्न को देखिए। आठवां नंबर प्रश्न क्या बोल रहा है, ध्यान से आप समझिए। कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से दसवां अक्षर के दाएं से आठवां अक्षर क्या होगा? तो बाएं या दाएं का चर्चा हो रहा है तो क्या होगा? जुटेगा, यानी कि दसवां में से क्या जोड़ देना है? दसवां में आठवां जोड़ दीजिएगा। तो दसवां में आठवां जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा? अठारहवां। और अठारहवां स्थान पर कौन सा अक्षर है? तो अठारहवां स्थान पर आर अक्षर है। कौन सा अक्षर है? आर अक्षर है। ये आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आर। देखिए अगला प्रश्न को, नौ नंबर प्रश्न को देखिए। अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से सतवां अक्षर के दाएं से नौवां अक्षर, यहाँ पर बाएं और दाएं का चर्चा हो रहा है तो क्या होगा? जुटेगा। बाएं बाएं क्या होता है? जुटता है, ठीक। तो यानी कि सातवां, यानी कि सातवां में जोड़ दीजिएगा, सातवां अक्षर में क्या जोड़िएगा? नौवां अक्षर। तो सातवां अक्षर में अगर नौवां अक्षर जोड़ देते हैं तो कितना होता है? सात नौ कितना होता है? नौ सात सोलह होता है। और सोलहवां अक्षर क्या होता है? तो सोलहवां अक्षर क्या होता है? तो सोलहवां अक्षर पी होता है। आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न को देखते हैं। दस नंबर क्या प्रश्न बोल रहा है कि बोल रहा है दस नंबर प्रश्न बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से चौदहवां अक्षर के दाएं से पांचवां अक्षर क्या होगा? यहाँ पर बाएं और दाएं का चर्चा हो रहा है तो बाएं दाएं क्या होता है? जुटता है। तो यानी कि चौदहवां में आप कितना जोड़ दीजिएगा? पांचवा जोड़ दीजिएगा। तो चौदह में पाँच जोड़ दीजिएगा तो कितना हो जाता है? उन्नीसवां अक्षर। यानी कि उन्नीसवां स्थान पर कौन सा नंबर है? तो एस। उन्नीसवां स्थान पर कौन सा अक्षर है? सॉरी, तो एस। क्या हो जाएगा? एस आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला टाइप को हम लोग देखते हैं। आपका दो टाइप कंप्लीट हो गया, तो तीसरा टाइप को आप समझिए।
तीसरा टाइप क्या बोल रहा है आप ध्यान से समझ सकते हैं। देखिए तीसरा टाइप यही बोल रहा है आपका कि अगर दाएं दाएं रहेगा, क्या अगर दाएं और दाएं रहेगा तो क्या कीजिएगा, दाएं और दाएं रहेगा तो घटेगा, फिर उसके में से क्या करना है, सत्ताईस में से घटा देना है। दाएं दाएं रहेगा तो घटा दीजिएगा और फिर उसको सत्ताईस में से घटाना है। क्या करना है, सत्ताईस में से घटाना है। तो देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं और दाएं यानी कि दाएं दाएं का बात हो रहा है तो घटाएंगे और फिर क्या कीजिएगा कि सत्ताईस में से घटा दीजिएगा। तो दाएं से सत्रहवां यानी कि सत्रहवां हो गया। क्या करना है, दाएं दाएं रहेगा तो घटाना है, फिर सतवां, तो दाएं दाएं में से क्या करना है, घटाना है, तो सत्रहवां में से सातवां चल जाएगा तो कितना बचेगा, दसवां बचेगा। क्या बचेगा, दसवां। और फिर क्या बोल रहा है कि सत्ताईस में से घटा दीजिए, अगर सत्ताईस में से दस घटा देते हैं तो कितना बचेगा आपका, सत्रह। तो सत्रह किसका है, क्यू। क्या है, सत्रह, सत्रह के स्थान पर कौन सा अक्षर आता है, तो क्यू आता है। आपका राइट आंसर हो जाएगा क्यू। आइए बारह नंबर प्रश्न को देखिए, टाइप नंबर थ्री का बारह नंबर क्वेश्चन देखिए। बारह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से इक्कीसवां अक्षर के दाएं से तेरहवां अक्षर तक क्या बोले हैं कि अगर दाएं दाएं रहेगा तो घटेगा, क्या होगा, आ घटेगा, फिर सत्ताईस में से घटेगा, क्या फिर सत्ताईस में से घटेगा। तो देख लीजिए यहाँ पर बोला था कि दाएं दाएं रहेगा तो घटेगा, फिर सत्ताईस में से घटाना है। तो देखिए अगला प्रश्न यही बोल रहा था आपका, बारह नंबर प्रश्न बोल रहा था कि अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से इक्कीसवां, तो दाएं से इक्कीसवां माइनस तेरहवां, ठीक। तो अगर इक्कीस में से तेरह घटा देते हैं तो कितना बचेगा, इक्कीस में से तेरह घटाइएगा तो कितना बचेगा आपका, एक में से तीन जाएगा तो कितना बचेगा, एक में ग्यारह में से तीन जाता है तो आठ बचता है, ठीक। और यहाँ एक बच गया, एक में से एक गया तो जीरो, यानी कि आठ बचेगा। कितना बचा, आठ बचा था। फिर उसके बाद क्या कीजिएगा कि जो बचा फिर उसको क्या कीजिएगा कि सत्ताईस में से घटा दीजिएगा। तो सत्ताईस में से आठ घटाइएगा तो कितना बचेगा, इक्कीस। सत्ताईस में से आठ घटाइएगा तो कितना बचेगा, इक्कीस। और इक्कीस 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 नंबर पर कौन सा अक्षर है, इक्कीस स्थान पर कौन सा अक्षर है, तो आप बता सकते हैं कि यू है। कौन सा अक्षर है, यू. यू का इक्कीस होता है तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यू. चलिए अगला प्रश्न को हम लोग देखते हैं, तेरह नंबर प्रश्न को समझिए। बोल रहा है कि दाएं दाएं यानी दाएं दाएं घटेगा और फिर क्या होगा कि सत्ताईस में से घटा देना है। अगर आप तेरह में से आठ घटा देते हैं तो तेरह में से आठ घटेगा तो कितना बचेगा, तेरह में से आठ घटेगा तो पाँच बचेगा। अब फिर क्या कीजिएगा कि सत्ताईस में से पाँच घटा देना है, जो पाँच आया उसको फिर क्या करना है, पाँच घटा देना है सत्ताईस में से। तो सत्ताईस में से पाँच घटाइएगा तो कितना बच गया, बाईस। और बाईस के स्थान पर कौन सा अक्षर होता है, तो भी होता है। कौन सा अक्षर होता है, भी। तो भी आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। आइए हम लोग चौदह नंबर प्रश्न को देखिए।
चौदह नंबर क्या प्रश्न बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में दाएँ से बाईसवां और दाएँ से उन्नीसवां अक्षर क्या होगा, ठीक। तो देखिए दाएँ से यानी दाएँ दाएँ बोल रहा है तो घटेगा, क्या होगा, घटेगा। तो बाईस में से आप नौ घटाते हैं तो कितना बचेगा, बाईस में से नौ घटाते हैं तो लगता है कि आपका तेरह बचेगा। कितना बचेगा, तेरह बचेगा। तेरह नौ कितना हो जाता है, तेरह बाईस हो जाता है, ठीक। और जो तेरह या फिर क्या करना है कि सत्ताईस में से घटा देना है। क्या करना है, सत्ताईस में से अगर आप तेरह घटा देते हैं तो कितना बचता है, चौदह। चौदह के स्थान पर कौन सा अक्षर है, एन अक्षर है। कौन सा अक्षर है, एन। तो यही आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन को देखिए आप, देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, टाइप नंबर फोर समझिए। टाइप नंबर फोर क्या बोल रहा है कि टाइप नंबर फोर बोल रहा है कि अगर आप दाएँ बाएँ रहता है, अगर दाएँ बाएँ रहेगा तो जुटेगा, क्या होगा, जुटेगा। फिर क्या होगा, सत्ताईस में से घट जाएगा। तो देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में दाएँ और बाएँ से चर्चा कर रहा है तो जुटेगा, फिर क्या करना है, सत्ताईस में से घटा देना है। तो देखिए ग्यारहवां स्थान पर है, ठीक। और फिर कह रहा है जोड़ देना है नौवां, तो ग्यारह नौ कितना होता है, ग्यारह नौ क्या होता है, बीस। क्या होता है, बीस होता है। तो बीसवां आ गया तो फिर क्या करना है कि सत्ताईस में से बीस को घटा देना है। तो सत्ताईस में से बीस को घटाएंगे तो कितना आएगा, दस। और दसवां स्थान पर कौन सा अक्षर रहता है, तो आप बहुत ईजी ही बता सकते हैं कि जे रहता है। क्या रहता है, जे रहता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जे। आइए सोलह नंबर प्रश्न को समझिए। सोलह नंबर प्रश्न क्या बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से सतवां अक्षर के बाएं से सातवां अक्षर क्या होगा। तो बोले हैं पहले ही ऊपर बता दिया गया है कि अगर आपका दिया हुआ रहेगा दाएं और बाएं तो जुटेगा, फिर सत्ताईस में से घटा देना है। तो सातवां में से सात में से सात जोड़ दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, चौदह। और फिर जो चौदह या फिर उसको सत्ताईस में से चौदह को घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, तेरह। क्या आ जाएगा, तेरह। तेरह के स्थान पर कौन सा अक्षर है, तो एम है। कौन सा अक्षर है, एम। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, एम आपका राइट आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर प्रश्न को आप देखिए ध्यान से। सत्रह नंबर क्या प्रश्न बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं, अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से बारहवां अक्षर के बाएं से नौवां अक्षर क्या होगा। तो आप बहुत इजीली बता सकते हैं इस ट्रिक से। तो देखिए दाएं दाएं रहेगा तो क्या होगा, जुटे, सॉरी दाएं बाएं रहेगा तो क्या होगा, जुटेगा। और फिर क्या होगा, सत्ताईस में से घटा देना है। तो देखिए बाईस में जोड़ दीजिए, नौ जोड़ दे, बता दिए हैं कि आपका दाएं और बाएं रहेगा तो जुटेगा। तो बाईस नौ कितना होता है, इक्कीस होता है। और जो इक्कीस है फिर क्या कीजिएगा कि सत्ताईस में से इक्कीस को घटा दीजिएगा, तो सत्ताईस में से इक्कीस को घटाइएगा तो छः आएगा। और छः के स्थान पर कौन सा अक्षर है, एफ। कौन सा अक्षर है, एफ। तो एफ आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। आइए देखिए अठारह नंबर प्रश्न को समझिए। अठारह नंबर क्या प्रश्न बोल रहा है, ध्यान से आप समझ सकते हैं। तो देखिए अठारह नंबर क्या प्रश्न बोल रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से सत्रहवां अक्षर के बाएं से चौवां अक्षर क्या होगा। तो दाएं बाएं रहेगा तो क्या होगा, जुटेगा। और फिर सत्ताईस में से क्या होगा, तो घट जाएगा। तो देखिए तो सत्रह में कितना जोड़ दीजिएगा आप, सत्रह में कितना जोड़िएगा आप, सत्रह में छः जोड़िएगा तो सत्रह छः कितना होता है? तेईस। और तेईस में फिर क्या कीजिएगा कि सत्ताईस में से तेईस को घटाइएगा तो सत्ताईस में से तेईस घटाइएगा तो कितना आएगा? चार। और चार के स्थान पर कौन सा अक्षर होता है? तो डी। तो डी आपका क्या हो गया? यही आपका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। ये उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिए और ये लास्ट प्रश्न है आपका टाइप नंबर फोर का। उन्नीस नंबर क्वेश्चन बोला है कि अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से सातवां अक्षर के बाएं से ग्यारहवां अक्षर क्या होगा? तो आपको बता आपको बता दिया गया है कि अगर दाएं या बाएं रहता है तो क्या होगा? जुटेगा, यानी कि सात में ग्यारह जोड़िएगा तो क्या होगा? अठारह। बोले थे कि दाएं बाएं रहेगा तो जुटेगा। फिर क्या होगा कि सत्ताईस में से जौन आया है उसको क्या कर देना है? घटा देना है। तो सत्ताईस में से अठारह घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा? नौ। कितना आ जाएगा? नौ आ जाएगा। नौ किस, नौ के स्थान पर कौन सा अक्षर है? तो नौ के स्थान पर आई है। कौन सा अक्षर है? आई। यही आपका राइट आंसर हो गया। आई आपका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम वीडियो का नोटिफिकेशन वहाँ पर पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद।